आज हम जानने वाले हैं टॉप टेन मोस्ट इंगेजिंग इंगेजिंग इंगेज रह सकते हैं और आप अपने बच्छों को इस प्रकार की मैजिंग पढ़ने के आदर डा सकते हैं जिसमें क्यों के अंदर बहुत सारी एक्टिविटी डेबलाप हो सके हैं हाई गाइज आइंस्ते नितु निगम एंग वेलकम टो मैजटानेल माइपार्शालावाई नितु निगम पर्स्ट मैजिक पॉर्ट यह हम नंबर्स के या रैंकिंग के हिसाब से नहीं बता रहें सिर्फ नंबरे मैंने किया हैं मैजिक पॉर्ट इस तरह की मैजिन है, जो कि बच्चे के लिए weekly publish होती है यह English मैच्जिन है और weekly होती है इसमें बहुत सारे creative activities जैसे craft गेंग्स एंड मच्च मोड रहते हैं जिससे बच्चे की engagement बनी रहते हैं तो यह मैच्जिन आप अपने बच्चों को सजेस्ट बच्चे को बता सकते हैं नेक्स दूसरी मैच्जिन आ जाती है यह मंध्ली मैच्जिन है मंध में एक वाड़ निकलती है और इसके द्वारा भी एडिये एक English मैच्जिन है जिससे बच्चों को School Project and Assignment किस प्रकार बनाया चाहिए बहुत जानने में helpful रहता है मदद मिलती है नेक्ट मैच्जिन के बारे में जाने है नेशनल जियोग्राफिक केट्स यह भी एक मैच्जिन है थमंधली मैच्जिन है यह बहुत ही पॉपुलर मैच्जिन है किट्स के बीच में जो कि इंडिया में भी आप इसे देख सकते है अलग-अलग एनिमल्स के बारे में इसके द्वारा बच्चे को जानने में मदद कनती है नेक्स्ट रॉविन एज रॉविन एज एक तरह का नियूस पेपर है जो कि बच के जो बच्चे हैं उनको इस तरह का नियूस में पर आप पढ़ने की आधर टाने नेक्स्ट हो जाता है हाइलाइट्स जीनियस जो की दो से छे साल के बच्चों के लिए है इसमें जो है बच्चों को फन एक्टिविटीज और डेबलॉप हेल्पिंग डेबलॉप एसेंसिय सिखाया जाता है साथी स्कूल में भी इस तरह की एक्टिविटी होती है जैसे कलरफूल फन फिल्ड मैग्जिन डेबलॉप इन अर्ली चैल्फूल डेबलॉप एक्सपर्ट बेसिक इसके नॉलेज और क्रेटिविटी और सेंसेटिविटी इन सारे क्वालिटी को इसके इसमें बच्चों को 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 इन सारे चीजों को इस magazine में एड़ किया जाता है नेक्स्ट आ जाता है चंपक जो की हिंदी और इंग्लिस लैंग्वेज में तो रहते ही है साथ ही इसके अलावा टोटल एट लैंग्वेज में इस बुक को पब्लिस किया जाता है और चंपक लार्जेस्ट सेलिंग चिल्डर्न्स मेंग्जिन है इंडिया में करीब यह 6 मिलियन किड्स वर्ल्ड में हमेशा इसको पड़ते हैं इस मेंग्जिन में एड्वेंचर्स हुमर्स इन क्यूसे टेप्स स्टोरी और चंपक इस तरह के जो है आप पड़ते हैं यह सारी चे चेल्डर्नस फेस्ट लाइट्स ओफ एड लाइव इंटो दा मैंजिकल वर्ड किस प्रकार का होता है यह सारे इस बुक्स में बच्चे को बताया जाता साथी यह बुक्स जो है 1968 में इसे स्टार्ट किया गया था जो केट्स जोन में, केट्स वर्ड में या बच्चों की दुनिया में यह सबसे फेमस मैंजिन्स हैं अगर आपको यह नॉलेज अच्छा लग रहा हो तो प्लीज हमारे चानल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और सेयर कीजिए, साथ ही हमें सपोर्ट करें रिट्स एंड कलर, यह एक रिट एंड कलरिंग बुक होती है, जो की 3 से 9 यर बच्चों के लिए किया जाता है, जिससे बच्चे जो है, इस मैंजिन्स में यह मैंजिन रहती है, और इसमें 3 से 9 साल के बच्चे एड किया जाते है, इसमें स्टोरी और कलरिंग रहती है, इसम इंग्लिस में यह मैगमे रहती है और एक्साइटिंग वालड और इंग्लिष श्टोरी और करने का रहता है तो बच्चे का सब्सक्राइब भी एक्सपार हो जाते हैं कि किस प्रकार किसी भी इमेज को कलर करना होता है नेक्स्ट आज आता है टिंकल मैजन यह एज ग्रूप 5 से 10 एज ग्रूप के बच्चों के लिए होती है यह विकली मैजन होती है जो कि इंगलिस में होती है इंडियन, क्लासिक इंडियन कॉमिक रहते हैं इसके द्वारा इस बुक में शेयर किया जाता है जिससे बच्चें बहुत कुछ एक्टिविटी सेखते हैं और अपने आपको इंग्लेज रखते हैं यह सारी ऐसी मैजन से जो आल्मोस्ट इंगलिस में रहती है जिससे कि बच्चें को कोई भी एक मैजन आप आदर दलाएं कि हर मन्तु से पटाएं तो से भी उसकी इंगलेश और अदर एक्टिविटीज इंप्रोव होती है ब्रेन इस्पेश ब्रेन इस्पेश आवार्ड बिनिंग प्रिंट मैजन है जो की एट से फोर्टीन इयर्स के के लिए हैते हैं यह डिलेवर वाई मंथली एंड पैटिन साइंस, मैथ एंड क्रेट एकाडमिक कंटेंट इसके अंदर सामिल किया जाते हैं नेक्स्ट आजाता है नमबर टेन एंड लास्ट टाइम फॉर टेट्स इनहेंस कॉंड रियर्टिव डेपलोप्मेंट इस मैजन के दौरा बच्चों को डेपलोप किया जाता है बच्चों में यह जनरली एज ग्रूप फाइब टुवल एज ग्रूप के बच्चों के लिए होता है जिससे बच्चे की कॉंगिनेटिव स्किल एंड हेल्फ स्किल अंडरस्टांड होती है साथ ही वो पास प्रेजेंट और फ्यूचर को अंडरस्टांड कर पाते हैं आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजिए सब्स्राइब कीजिए एंड सेल कीजिए थैंक यू